क्या दोस्तों आपने भी जो है adhar card में करेक्शन कराया है या दोस्तों आपने जो है अपना नया adhar card बनवाने को दिया है? तो दोस्तों आप जो है adhar card को download करना चाहते हैं तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप जो है अपने adhar card को download कर सकते हैं। या दोस्तों आपका जो है adhar card खो गया है या ख़राब हो गया है और दोस्तों आप चाहते हैं अपने adhar card को download करना, तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप जो है अपने मोबाइल फ़ोन से ही अपने adhar card को download कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा और दोस्तों अगर चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और जो साथ में बेल आइकन वाला बटन है उसको भी दबा दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको adhar card download करने के लिए अपने फ़ोन की ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको सर्च बार में यहाँ पे आपको सर्च करना है U I D A I dot G O V dot in, इसको लिख के आपको सर्च कर देना है। तो जैसे दोस्तों आपको जो है इसको लिख के सर्च करते हैं तो आपके सामने जो है यहाँ पे इस प्रकार का पेज डिस्प्ले हो जाता है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, पहले थ्री डॉट पे क्लिक करना है और इसको डेस्कटॉप साइड में कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने इसको जो है डेस्कटॉप साइड में कर लिया है। फिर इसके बाद में दोस्तों आप यहाँ पे नीचे आएंगे, नीचे आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा। नीचे आप देखेंगे यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है एक download aadhar का। तो आपको यहाँ पे download aadhar वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो जैसे ही आप यहाँ पे download aadhar वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपके सामने इस प्रकार से ये ओपन हो जाता है। अब यहाँ पे आपको नीचे आएंगे, नीचे यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है download electronic copy of your Aadhaar. तो यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं। पहला ऑप्शन आपको मिलता है आधार नंबर से आप यहाँ पे download कर सकते हैं। दूसरा यहाँ पर एनरोलमेंट नंबर होता है, उससे आप कर सकते हैं। यहाँ पे आपको वर्चुअल आईडी मिलती है, उससे भी download कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं जो है अपना आधार नंबर डाल देता हूँ। आधार नंबर से यहाँ पे अगर आपको पता है तो आपको अपना आधार नंबर डालना है। नीचे आप आएंगे तो आपको यहाँ पे कैप्चा कोड मिलता है, उस कैप्चा कोड को यहाँ पे डाल देना है। तो चलिए मैं यहाँ पे अपना आधार नंबर जो है वो डाल देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने आधार नंबर अपना डाल दिया है। इसके बाद में आपको इसको नीचे स्क्रॉल करना है। तो जैसे आप इसको नीचे स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे जो है आपको ऑप्शन मिल जाता है I want masked Aadhaar, तो इस पर आपको क्लिक करना है। फिर यहाँ पे आपको ओटीपी कोड मिलता है, तो इस ओटीपी कोड को आपको यहाँ पे वो सॉरी यहाँ पे कैप्चा कोड मिलता है, उस कैप्चा कोड को आपको डाल देना है। अगर बड़े में है तो बड़े में डालना है, छोटे में है तो आपको छोटे में डालना है। तो मैं यहाँ पे जो है कैप्चा को भी डाल देता हूँ। अगर कैप्चा काफ़ी पुराना हो जाता है, समय लग जाता है, तो यहाँ से आपको रिफ्रेश का आइकन मिलता है, तो इसको आप जो है यहाँ से रिफ्रेश भी कर सकते हैं। यहाँ पे रिफ्रेश का आइकन है, तो चलिए मैं इसको रिफ्रेश कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैंने इसको रिफ्रेश कर लिया। अब यहाँ पर दूसरा कैप्चा आ गया, तो इसमें कैप्चे को डाल देता हूँ यहाँ पे।
कैप्चा कोड डालने के बाद आपको सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप यहाँ पे सेंड ओटीपी पे क्लिक करते हैं तो आपका मोबाइल नंबर जो भी लिंक होगा आपके आधार कार्ड में, तो उस पर जो है एक ओटीपी कोड जाएगा। तो उस ओटीपी कोड को आपको यहाँ पे डाल देना है। दोस्तों ये आप जो है अपना आधार कार्ड तभी डाउनलोड कर पाएंगे जब आपका मोबाइल नंबर जो है आपके आधार कार्ड पर लिंक होगा, अदरवाइज़ आप यहाँ से डाउनलोड नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो है मेरे नंबर पे ओटीपी कोड आ चुका है, तो मैं उसको यहाँ पे डाल देता हूँ इक्कीस अट्ठानवे चौबीस। यहाँ पे इक्कीस अट्ठानवे चौबीस। तो यहाँ पे जो है, तो यहाँ पे मैंने डाल दिया। इसके बाद में आपको नीचे आना है। नीचे आपको यहाँ पे इसका ऑप्शन मिल जाता है, तो आपको यस पे क्लिक करना है। फिर आप नीचे आएंगे, नीचे यहाँ पे आप जो है आपको not ordered पे क्लिक करना है। इसके बाद में आपको वेरीफाई डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाता है, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप यहाँ पे वेरीफाई डाउनलोड पे क्लिक करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे जो है आपको कुछ सेकेंड वेट करना होता है। मोबाइल पे एक मैसेज आ जाता है जिसमें आपका जो है एनरोलमेंट नंबर होता है वो दे दिया जाता है। तो दोस्तों मेरा आधार कार्ड जो है यहाँ पे डाउनलोड हो चुका है। यहाँ पे डाउनलोड में देख सकते हैं। तो मैं यहाँ पे डाउनलोड में आ जाता हूँ। डाउनलोड पे देखने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो है एक पीडीएफ मुझे मिल चुकी है ई आधार की। दोस्तों जैसे आप इसको ओपन करते हैं तो दोस्तों ध्यान रहे कि आपको एक पासवर्ड मांगता है, तो वो पासवर्ड यहाँ पर शो नहीं होगा क्योंकि सिक्योरिटी होती है। तो पासवर्ड में आपको जो है अपने जो आपका आधार कार्ड में नाम होता है वो आपको कैपिटल में चार अक्षर डालने हैं और चार जो है आपकी डेट ऑफ बर्थ की लास्ट ईयर होती है जो ईयर वो आपकी डालनी है। जैसे कि आपका नाम जो है अजय है तो आपको ए जे ए वाई लिखना है। उसके बाद में आपको अपनी ईयर डाल देनी है, जैसे उन्नीस सौ अट्ठानवे दो हज़ार एक वो आपको डाल देनी है। तो चलिए मैं इसमें डाल देता हूँ। ओपन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही हम ओपन पे क्लिक करते हैं
तो दोस्तों जैसे देख सकते हैं कि मैंने जैसे ही यहाँ पे अपना पासवर्ड और जो है अपने डेट ऑफ बर्थ ये मतलब डाली है पासवर्ड बना के अपने नाम के चार अक्षर और जो है आपको अपने डेट ऑफ बर्थ की ईयर डालनी है। उसके बाद में जैसे ही आप ओपन कर दे तो आपका आधार कार्ड जो है डाउनलोड होकर आ जाता है। तो दोस्तों देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरा जो आधार कार्ड है वो यहाँ पर डाउनलोड हो चुका है। तो दोस्तों इस तरह से आप जो है अपने आधार कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें और हमें कमेंट करके बताएँ कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। धन्यवाद।